फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम संत कोलंबा कॉलेज में जो हो रहे इंटरनल एग्जामिनेशन पेपर 9 सेमेस्टर 4 का आंसर की करने वाले हैं। किसी फ्रेंड ने मुझे ये पेपर को स्क्रीनशॉट करके भेजा है, फ़ोटो क्लिक करके, तो थोड़ा सा यहाँ पे कट रहा है, पिक्सल फट रहा है, इसके लिए सॉरी। तो चलिए, जो भी आज आपके संत कोलंबा कॉलेज में सेमेस्टर 4 का जो इंटरनल एग्जाम हो रहा है, इसमें से आप मिला लीजिए, मैं आपको आंसर की बताने वाला हूँ, जो भी पंडित सर के द्वारा इसको गेस किया गया है, बताया गया है। क्योंकि आपको पता होगा कि इंटरनल एग्जामिनेशन में एमसीक्यू क्वेश्चन में जो भी आप सही करेंगे उसका आप सही रहेंगे, उतना का आपको करेक्ट मार्क्स मिल जाएगा। तो मिला लीजिए कि आपका कितना सही है कितना गलत है। फटाफट मैं बता देता हूँ कि कौन सा किसका सही आंसर होगा, आप मिला लीजिए, बाकी आपको पता चल जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहला नंबर में जो क्वेश्चन दिया हुआ है इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। पहला का जो आंसर दिया गया होगा ये ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। इसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर 2 में चलेंगे और क्वेश्चन नंबर 2 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B. Option number B जहां भी होगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 3 में चलेंगे, क्वेश्चन नंबर 3 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बी हो जाएगा। इसके बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर 4 में चलेंगे और क्वेश्चन नंबर 4 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। इस तरह से हम लोग क्वेश्चन नंबर 5 में आ गए हैं और क्वेश्चन नंबर 5 का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 6 में चलेंगे, फटाफट हम लोग क्वेश्चन को कर ले रहे हैं आंसर की, और क्वेश्चन नंबर 6 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो जहाँ भी डी होगा आप कर लेंगे इसको, option number 6, question number 6 का ऑप्शन नंबर डी। तो यहाँ पे देखिए ये हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 7 की ओर चलेंगे और क्वेश्चन नंबर 7 का हो जाएगा आपका correct answer option number C, जहाँ भी होगा आप अपने अकॉर्डिंग कर लेंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 8 चलेंगे, क्वेश्चन नंबर 8 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 9 की ओर चलेंगे और क्वेश्चन नंबर 9 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इस तरह से क्वेश्चन नंबर 10 आ जाएंगे हम लोग और क्वेश्चन नंबर 10 का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 10 का correct answer option number B. इस तरह से हम लोग क्वेश्चन नंबर 11 में आएंगे और क्वेश्चन नंबर 11 का आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जहां भी होगा अपने अकॉर्डिंग इसको देख लेंगे। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 12 की ओर आएंगे, क्वेश्चन नंबर 12 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 13 में आएंगे, क्वेश्चन नंबर 13 का इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इस तरह से हम लोग सेकंड का फाइनल एंड सेकंड क्वेश्चन चलेंगे इसमें आए और क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर करेंगे। क्वेश्चन नंबर 14 का करेक्ट आंसर हो जाएगा अलेक्जेंडर पॉप, जो कि सर बताए भी हैं क्लास में। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 15 की ओर चलेंगे, फाइनल लास्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन का हो जाएगा लास्ट ऑप्शन डी, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप मैच करवा लीजिए कि आपके इंटरनल एग्जाम में कितने मार्क्स आने वाले हैं। बाकी यहाँ पे 15 मार्क्स आपके एग्जाम में इंटरनल एग्जाम लिए जा रहे हैं और 5 मार्क्स आपके अटेंडेंस के अकॉर्डिंग आपको मिलेगा इंटरनल एग्जाम में से। टोटल आपको बीस मार्क्स, ट्वेंटी मार्क्स का रहता है, ये आपको पता है। तो डियर।